हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you are fine and safe at home. आइए हम अपने 12th Physics की क्लास को स्टार्ट करते हैं। अब हमारे 12th Physics में क्या है, टोटल 10 यूनिट है। 10 यूनिट में से हमारी पहली यूनिट है स्थिर वैद्युतिकी। स्थिर वैद्युतिकी को इंग्लिश में हम कहते हैं electrostatics. इस यूनिट के अंदर, पहली यूनिट के अंदर हमारे चार पार्ट हैं। चार पार्ट हैं कहने का मतलब है कि पहली यूनिट के अंदर हमारे चार चैप्टर हैं। नंबर वन, कूलाम का नियम तथा वैद्युत क्षेत्र। नंबर टू, वैद्युत फ्लक्स तथा गाउस की प्रमेय। नंबर थ्री, वैद्युत विभव। एंड लास्ट इज संधारित्र तथा परावैद्युत। तो अब हम सबसे पहले अपना पहला चैप्टर देखते हैं, चैप्टर वन, कूलाम का नियम तथा वैद्युत क्षेत्र, जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं Coulomb's law and electric field. साथ ही मैं आप लोगों से एक बात ये भी कहना चाहूंगी कि आफ्टर 12th science की ज़्यादातर स्टडी जो है हम इंग्लिश में कहते हैं, तो आप अभी से हैबिट डाल लीजिए कि चाहे हम फिजिक्स पढ़ें, केमिस्ट्री पढ़ें, मैथ्स पढ़ें, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को हम इंग्लिश में पढ़ना सीखें। तो देखिए, पहली यूनिट है हमारी Coulomb's law and electric field. अब देखिए क्या है, ये चारों चैप्टर जब हम पढ़ेंगे तो चारों चैप्टर में एक शब्द है जिसको हम बार-बार रिपीट करेंगे। तो वो शब्द हमारा क्या है, वो शब्द है हमारा आवेश। यदि अगर हम आवेश को समझ जाएंगे हम लोग, तो आवेश समझने का मतलब है कि चारों चैप्टर को हमारे लिए समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो अब क्वेश्चन यही उठता है कि आवेश क्या है, हम इससे क्या समझते हैं। तो देखिए, 250 वर्ष पूर्व हमारे यूनान के वैज्ञानिक थे जिनका नाम था थेल्स। थेल्स ने क्या किया, एक अंबर नामक पदार्थ को उन्होंने ऊन के साथ रफ किया। अब रफ करने का मतलब यह है कि ऊन के साथ उन्होंने रगड़ा। उसके बाद उन्होंने देखा कि जब अंबर को हल्की वस्तुओं के पास लेके जा रहे थे, छोट-, जैसे कि छोटे-छोटे कागज के टुकड़े, तो अंबर क्या कर रहा था, उन हल्की वस्तुओं जैसे कागज के टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित कर ले रहा था। भाई सोचने की बात है कि जब हमने केवल रगड़ा ही, रगड़ने से क्या हुआ, वह हल्की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करने लगा। तो आखिर ऐसा क्या हुआ कि रगड़ने से वो हल्की वस्तुओं को आप अपने पास, उम, आकर्षित या प्रतिकर्षित करने लगा। तो देखिए क्या होता है, जब अंबर को ऊन के साथ रगड़ा जाता है तो रगड़ने से क्या होता है, अंबर में एक ऐसा गुण आ जाता है जिसके कारण वो अन्य हल्की वस्तुओं को अपने ओर आकर्षित या प्रतिकर्षित करता है। इस गुण को ही हम क्या कहते हैं, आवेश। ठीक है, तो आवेश क्या है, एक गुण है वस्तु का। आवेश की परिभाषा आज तक कोई भी वैज्ञानिक नहीं दे पाया है, लेकिन आवेश को समझाने के लिए उन्होंने हम, हमें ये बताया है कि आवेश क्या है? किसी वस्तु का एक मूलभूत यानी फंडामेंटल गुण होता है, जिसके कारण कोई वस्तु अन्य वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित या प्रतिकर्षित करती है। और हमारा आवेश का मात्रक क्या होता है? कुलाम। अब देखिए, नॉर्मली डेली लाइफ में हम भी क्या करते हैं, अपने बालों में कंघी करते हैं। कंघी करने के बाद हमने देखा है कि वो कंघी क्या करती है, हमारे बालों को ही आकर्षित करने लगती है। आ, कई बार अगर हम बचपन में ही खेलते आते हैं कि हम देखते हैं कि जब हम बालों में कंघी करते हैं और कंघी करने के बाद छोटे-छोटे कागज़ के टुकड़ों के पास जब कंघी को लेके जाते हैं तो कंघी क्या करती है, उन छोटे-छोटे कागज़ के टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित करती है। आइए बाई प्रैक्टिकली मैं इसको आपको समझाती हूँ। ये मेरे पास एक कंघी है, इस कंघी को मैं क्या कर रही हूँ, अपने बालों में रफ कर रही हूँ। अब बालों में रफ करने के बाद मैंने क्या किया, अपने पास छोटे-छोटे कागज रखे हैं। इसके बाद जब मैं कंघी को लेके गई तो देखिए किस प्रकार, ये देख रहे हैं आप, किस प्रकार कंघी छोटे-छोटे कागज के टुकड़ों को अपने ओर आकर्षित कर रही है। ये देखिए, ये दिख रहा है आप सभी को। तो क्या हुआ, जब मैंने इस कंघी को अपने बालों के साथ रफ किया तो इस कंघी में क्या हो गया, एक गुण आ गया, जिस गुण को हम कह सकते हैं कि हमारी कंघी क्या हो गई है, आवेशित हो गई है। इस आवेश के गुण के कारण ही कंघी क्या कर रही है, छोटे-छोटे कागज को अपने ओर आकर्षित कर रही है। तो इससे हमें समझ में आ गया आवेश क्या है, किसी वस्तु का एक फंडामेंटल यानी मूलभूत गुण है, जिसके कारण कंघी क्या करती है, अन्य वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित तथा प्रतिकर्षित करती है। अब देखिए आवेश जो है हमारे, अब इसका जो मात्रक है बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद करिएगा। आवेश का मात्रक होता है कूलाम। साथ ही मैं आप लोगों को एक होमवर्क भी दे रही हूँ कि टेंथ क्लास में हमारा एक विद्युत क्षेत्र नाम से एक चैप्टर है, उस चैप्टर में इस आवेश के बारे में और हमारी ये जो फर्स्ट यूनिट है इसकी बेस, इसका बेस दे रखा है, तो आप टेंथ की बुक से इसको आप अच्छे से स्टडी करेंगे। और साथ ही आपके पास ये बहाना नहीं होना चाहिए कि हमारे पास टेंथ की साइंस की बुक नहीं है। मैंने आपको पहले ही एक ऐप के बारे में बताया है, एनसीईआरटी बुक, उसमें आप टेंथ क्लास की बुक को डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें से आप साइंस के चैप्टर को पढ़ भी सकते हैं।
ठीक है? अब देखिए, आवेश जो हैं वो दो प्रकार के होते हैं। नंबर वन, धनावेश, नंबर टू, ऋण आवेश। धन यानी पॉजिटिव चार्ज और ऋण यानी निगेटिव चार्ज। अब ये धन आवेश, ऋण आवेश क्या है, इसके बारे में हम अपने नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तब तक आपका काम ये है कि आप लोग टेंथ की बुक से इस चैप्टर को अच्छे से स्टडी करेंगे और साथ ही आवेश के बारे में जितना मैंने आपको समझाया है आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे और समझेंगे और साथ ही ये वर्क आपको अपने फेयर कॉपी में भी करना है। Thank you.